हेलो बच्चों, स्वागत है आपका हमारे कोचिंग क्लासेस में, जिसका नाम है वेलोसिटी कोचिंग क्लासेस। बच्चों, आज हम स्टैंडर्ड टेंथ महाराष्ट्र बोर्ड का चैप्टर नंबर दो स्टार्ट करने वाले हैं। और चैप्टर कौन सा है? वो चैप्टर है पीरियोडिक क्लासिफिकेशन ऑफ़ एलिमेंट। और ये होने वाला है बच्चों लेक्चर नंबर वन। तो जैसा आपको नाम में दिख रहा है पीरियोडिक क्लासिफिकेशन ऑफ़ एलिमेंट, तो एलिमेंट्स को हम किस तरह से टेबुलर फॉर्म में लिखा गया है उसके बारे में हम जानेंगे, उसकी थोड़ी सी हिस्ट्री के बारे में जानेंगे और बहुत सी चीजें हम इसके अंदर जानने वाले हैं। तो आइए स्टार्ट करते हैं पीरियोडिक क्लासिफिकेशन ऑफ़ एलिमेंट। तो बच्चों, आपके स्क्रीन पे ऊपर दिख रहा है ये टेबल, राइट? ये टेबल क्या कह रहा है? तो इस टेबल के अंदर बच्चों टोटल है 118 एलिमेंट। इसको डिवाइड किया है 18 ग्रुप्स में और 7 पीरियड के अंदर। और ये जो टेबल बनाया है इसको हम बोलते हैं मॉडर्न पीरियोडिक टेबल। ये पीरियोडिक टेबल किसने बनाया है? इस साइंटिस्ट का नाम है हेनरी मोजले। क्या नाम है बच्चों? हेनरी मोजले। उन्होंने 1913 में ये पीरियोडिक टेबल बनाया था। अब इस साइंटिस्ट के हाथ में आपको एक चीज दिख रही है, ये चीज है बच्चों एक्सरे ट्यूब, उन्होंने इन्वेंट की है और इसी से उन्होंने कंपेयर करके अलग-अलग एलिमेंट्स को कंपेयर करके उन्होंने ये पीरियोडिक टेबल बनाया है। इसके बारे में आगे लेक्चर में हम पढ़ने वाले हैं। ये जो पीरियोडिक टेबल है इसके बारे में धीरे-धीरे पढ़ते हैं। तो आइए स्टार्ट करते हैं पीरियोडिक टेबल। सबसे पहले तो इसकी हिस्ट्री जान लेते हैं। तो बच्चों, आज से लगभग 200 साल पहले हमें बहुत ज्यादा एलिमेंट्स के बारे में नहीं जानकारी थी। लगभग 30 एलिमेंट से करीब हमें पता था। इन 30 एलिमेंट्स को हमने डिवाइड किया दो ग्रुप्स में। पहला था मेटल्स और दूसरा था नॉन मेटल्स। लेकिन बच्चों, जैसे जैसे टाइम बीतते गया हमें नए एलिमेंट्स की डिस्कवरी हुई। वो एलिमेंट्स कौन से थे? वो थे सिलिकॉन, जर्मेनियम। अब जो इनकी प्रॉपर्टीज थी ये ना तो मेटल जैसी थी ना ही नॉन मेटल जैसी थी। अब हमको क्या जरूरत पड़ी? तो हमको एक नया ग्रुप क्रिएट करने की जरूरत पड़ी। उस ग्रुप को हमने नाम दे दिया मेटालॉइड। इस तरह से तीन ग्रुप बन गए। लगभग 1818 तक हमें लगभग 36-40 एलिमेंट्स के बारे में पता चल गया था। अब प्रॉब्लम क्या थी कि प्रॉब्लम हर एक जो एलिमेंट था इसकी नई नई प्रॉपर्टी डिस्कवर हुई थी, उसको लिखा जा रहा था और एक जगह पे जमा किया जा रहा था। अब दिक्कत कहां पर आई थी? अगर मान लो किसी एलिमेंट को दूसरे एलिमेंट से अगर हमें कंपेयर करना है तो हमें पहला एलिमेंट के लिए जो पोथी बना के रखी थी उसमें से वो ढूंढना पड़ता था पूरी डिटेल्स, फिर दूसरे एलिमेंट को ढूंढना पड़ता था, उसकी डिटेल्स ढूंढनी पड़ती, फिर हम क्या करते थे उसे कंपेयर करते थे। तो ये बहुत लेंदी प्रोसेस हो गई थी। फिर आए हमारे डोबर्नियर भाई साहब। तो डोबर्नियर ने क्या किया? डोबर्नियर ने सबका एटॉमिक मास कैलकुलेट किया तो उसको एक अप्रोक्सीमेट एटॉमिक मास मिल गया।
और जिन एलिमेंट्स के प्रॉपर्टीज सिमिलर थे उनको एक ट्राइड के अंदर रख दिया। जैसे हम यहां पर देखेंगे, यह है बच्चों लिथियम, उसके बाद सोडियम और आया पोटेशियम। ये तीनों जो थे बाहर की उनकी जो प्रॉपर्टी थे, यानी देखने में ये लगभग सेम थे, इनकी प्रॉपर्टीज ऑलमोस्ट सेम थी। तो उसने क्या किया, इनका ट्रायड बनाया। अब उसने इनके एटॉमिक मास कैलकुलेट किए। तो लिथियम का एटॉमिक मास कितना था बच्चों? तो लिथियम का एटॉमिक मास था 6.9। पोटेशियम का एटॉमिक मास कैलकुलेट किया उन्होंने, पोटेशियम का एटॉमिक मास था 39.1। अब ये चूंकि तीनों के प्रॉपर्टीज ऑलमोस्ट सिमिलर है, तो उसने क्या किया, लिथियम और पोटेशियम की एटॉमिक मास को ऐड कर दिया और उसको डिवाइड कर दिया दो से। तो जैसे ही उसने डिवाइड किया दो से, तो उसके पास एक मीन वैल्यू आ गई। वो मीन वैल्यू थी कितनी? 23। और यहां पर जो सोडियम था उसका भी एटॉमिक मास कितना था? 23। तो उसने क्या कहा, जो लिथियम है और पोटेशियम है, इनके दोनों को अगर एटॉमिक मास को कैलकुलेट करेंगे और उसको अगर दो से डिवाइड करेंगे तो हमारे पास मिलता है सोडियम का एटॉमिक मास। और इस तरह से उसने ट्रायड के फॉर्म में कुछ एलिमेंट्स लिखे। जैसे आपके पास ये टेबल है, ये टेबल आपको दिख रहा है। जैसे उसने लिया कैल्शियम और उसने लिया बेरियम, दोनों के एटॉमिक मास को उसने ऐड किया और उसके बाद उसे डिवाइड किया, तो उसे क्या मिला? उसे मिला स्ट्रोंशियम का एटॉमिक मास। उसी तरह से क्लोरीन लिया उसने और आयोडीन लिया, दोनों के एटॉमिक मास को ऐड करके उसने दो से डिवाइड कर दिया, तो उसे क्या मिला? उसे मिल गया ब्रोमीन का एटॉमिक मास मिल गया। अब ये जो बच्चों दिक्कत कहां पर थी? दिक्कत ये थी, ये बहुत ज्यादा सक्सेसफुल नहीं हो पाया। क्यों? क्योंकि ये ऐसे 10-12 एलिमेंट के साथ ही कर पाया, उससे ज्यादा नहीं कर पाया। लेकिन उससे लोगों को ये आइडिया आ गई कि इस तरह का कुछ हम क्लासिफिकेशन कर सकते हैं। उसके बाद क्या हुआ, लोगों में होड़ मच गई कि चलो हम भी बनाते हैं इस तरह का पीरियोडिक टेबल। तो बहुत लोगों ने बहुत सारे पीरियोडिक टेबल बनाए, तो उसमें से कुछ पीरियोडिक टेबल्स हमको सीखने हैं। तो उसके बाद हमारे ये न्यूलैंड भाई साहब आए, इनका नाम है जॉन न्यूलैंड। इनको म्यूजिक से बड़ा लगाव था, हर कहीं वो म्यूजिक को देखते थे। अब इन्होंने उस पीरियोडिक टेबल में म्यूजिक को देखा तो उन्होंने क्या कहा कि जैसे बच्चों ये सा रे ग म प ध नी के बाद फिर से सा आ रहा है, वैसे ही हमारा पीरियोडिक टेबल जो होता है वो पीरियोडिक टेबल सात एलिमेंट्स के बाद अपनी प्रॉपर्टी को रिपीट कर देता है। यानी सा के बाद फिर से जैसा सा आ रहा है उसी तरह से सात प्रॉपर्टीज के बाद आठवीं जो प्रॉपर्टी आएगी वो पहली प्रॉपर्टी से सिमिलर होगी, ये उन्होंने कहा। इसके लिए उन्होंने क्या किया, उसके लिए सबसे पहले उन्होंने हाइड्रोजन से शुरुआत की और थोरियम तक उन्होंने एक पीरियोडिक टेबल बनाया। अब ये इस तरह से उन्होंने पीरियोडिक टेबल बनाया। अब आपके सामने ये जो पीरियोडिक टेबल दिख रहा, यहाँ पर देखोगे आप कि हाइड्रोजन के बाद कौन सा आ रहा, नीचे आ रहा फ्लोरीन, फ्लोरीन के आ रहा क्लोरीन। तो उन्होंने ये कहा कि भैया हाइड्रोजन और फ्लोरीन की प्रॉपर्टी जो हुई वो ऑलमोस्ट सेम आ रही है, फ्लोरीन और क्लोरीन की प्रॉपर्टी जो है वो भी ऑलमोस्ट सेम आ रही है। इसी तरह से लिथियम और सोडियम, इनके प्रॉपर्टीज भी ऑलमोस्ट सेम है और सोडियम और पोटेशियम के प्रॉपर्टीज जो है वो भी रिपीट कर रही है। यानी क्या हुआ, हर सात एलिमेंट के बाद आठवां जो एलिमेंट आ रहा है वो अपने प्रॉपर्टी को रिपीट करता है, ये उन्होंने कहा। उसके लिए उन्होंने क्या किया, एक सात बाय आठ का टेबल बनाया और उसमें सारे के सारे एलिमेंट घुसेड़ दिए और उन्होंने कहा कि भैया ये बन गया हमारा टेबल, आज से हम इसको कहेंगे न्यूलैंड्स लॉ ऑफ ऑक्टेव। और कुछ साल ये चला भी, लेकिन जैसे जैसे लोग इसके ऊपर स्टडी करते गए तो उन्हें इसके अंदर कुछ खामियाँ दिखी। अब वो खामियों का एक्सप्लेनेशन उससे मांगा गया तो वो नहीं दे पाए, तो ये मॉडल भी फेल हो गया। तो हमें देखनी है क्या क्या लिमिटेशंस आई, किस तरह से ये टेबल है, वो थोड़ा सा देख लेते हैं। तो पहला क्या लिमिटेशंस था बच्चों कि ये जो टेबल है ये सिर्फ कैल्शियम तक के लिए अप्लाई हो रहा था, यानी इसने कैल्शियम तक की जो प्रॉपर्टी थी वो तो सिमिलर दिखा दी, लेकिन कैल्शियम के बाद ये टेबल काम करना बंद कर दिया। दूसरी क्या प्रॉपर्टी था, उस टाइम तक लगभग छप्पन एलिमेंट्स हमको पता चल गए थे, उन्होंने ये सात बाय आठ के टेबल में घुसेड़ के रख दिए। अब इससे क्या हुआ, कुछ प्लेसेस इनको वैकेंट रखनी पड़ी, कुछ प्लेसेस पे उनको डबल डबल एलिमेंट्स लिखने पड़ेंगे। अब यहाँ पर ये वैकेंट क्यों रखा, वहाँ पर कौन से एलिमेंट्स आए गए, ये उन्होंने नहीं बताया। अब तीसरी प्रॉपर्टी को देखते हैं बच्चों, ये यहाँ पर जो वैकेंट जगह छोड़ी है वहाँ पर फ्यूचर में कौन से एलिमेंट्स आ सकते हैं ये उन्होंने बताया नहीं। ये है हमारा तीसरा पॉइंट। चौथा पॉइंट बच्चों ये है कि भैया उन्होंने जो कोबाल्ट और निकेल है ये तो है मेटल, अब ये उन्होंने लिखे फ्लोरीन और क्लोरीन के नीचे। अब फ्लोरीन और क्लोरीन क्या है, तो वो है नॉन मेटल। अब ये कोबाल्ट और निकेल को उन्होंने फ्लोरीन और क्लोरीन के नीचे क्यों लिखा, इसका भी आंसर उन्होंने नहीं दिया। तो ओवरऑल ये टेबल जो है कुछ साल तो चल गया, लेकिन उसके बाद ये फेल कर गया। तो इसके बाद एक टेबल हमें जो पढ़ना है वो है मेंडेलीव पीरियोडिक टेबल। ये मेंडेलीव का पीरियोडिक टेबल बच्चों बहुत साल चला, जब तक मोजले ने अपना पीरियोडिक टेबल नहीं बना, तब तक ये हम इस मेंडेलीव पीरियोडिक टेबल को ही यूज करते थे। अब ये मेंडेलीव पीरियोडिक टेबल जो है, इसकी थोड़ी सी खूबसूरती देख लेते हैं। उस टाइम तक लगभग 63 एलिमेंट्स हमको पता हो चुके थे। अब उन 63 एलिमेंट्स को उसने उनके एटॉमिक मास के अकॉर्डिंग सबसे पहले अरेंज कर दिया। अब हर एक की प्रॉपर्टी उन्होंने लिख के रखी। अब जहां जहां पर प्रॉपर्टीज उनको सिमिलर दिखती, उनको एक के नीचे एक वो लिख के रख देते हैं। उसके बाद उन्होंने उस इंफॉर्मेशन को टेबल का फॉर्म दे दिया। वही है बच्चों हमारा मेंडेलीव पीरियोडिक टेबल। ये इस तरह से उन्होंने पीरियोडिक टेबल बना लिया था। तो आपको बच्चों यहां पर कुछ कुछ खाली जगह दिख रही हैं। ये खाली जगह उन्होंने जानबूझ के छोड़ी थी। अब ये उन्होंने खाली जगह क्यों छोड़ी थी? तो उन एलिमेंट्स की तब तक डिस्कवरी नहीं हुई थी। तो उन्होंने क्या कहा कि भैया ये जो खाली जगह हमने छोड़ी है, यहां पर जो भी एलिमेंट्स आएगा उसकी प्रॉपर्टी ऐसी ऐसी होनी चाहिए, ये इस ग्रुप के अंडर में आना चाहिए। इस तरह से उन्होंने बोला और वहां पर एक जगह खाली छोड़ी है। उनको उन्होंने कुछ नाम दिया, इका बोरॉन, इका ये, इका फो, ऐसे उन्होंने नाम दे के रखे। इका यानी क्या होता है? तो इका यानी नॉट डिस्कवर्ड होता है। तो ये आगे चल के हम पढ़ेंगे। तो अब चलते हैं बच्चों merits of Mendeleev periodic table. तो मेंडेलीव पीरियोडिक टेबल की क्या खासियत है ये हमें देखना है। तो सबसे पहले उन्होंने क्या किया, उन्होंने एटॉमिक मासेस को रिकैलकुलेट किया, तो जिसके कारण कुछ एटॉमिक मासेस उनको थोड़े से अलग मिल गए। जैसे बेरिलियम है, तो बेरिलियम का एटॉमिक मास उन्होंने कैलकुलेट किया 9.4, उससे पहले था 14.09 था, तो उसने उसको रीअरेंज कर दिया बेरिलियम को, तो उसको लिख लिया बोरॉन से पहले। अब देखते हैं बच्चों दूसरा मेरिट। दूसरा मेरिट क्या है? तो जैसे हमने कहा बच्चों कि कुछ कुछ एलिमेंट तब तक डिस्कवर नहीं हुए थे, लेकिन उनको ये प्रॉपर्टीज पता थी कि भैया इसकी प्रॉपर्टी ये होने वाली है, इसकी प्रॉपर्टी ये होने वाली है, तो उसके लिए उन्होंने अपने पीरियोडिक टेबल में खाली जगह छोड़ी थी और वहां पर उन्होंने लिख दिया था ये प्रॉपर्टी है, इसकी प्रॉपर्टी बोरॉन जैसी आएगी, इसका नाम हम देंगे इका बोरॉन। यहां पर दूसरा जो एलिमेंट आएगा उसकी प्रॉपर्टीज एल्यूमिनियम जैसी होगी, इसको हम नाम देंगे इका एल्यूमिनियम। तीसरा जो हमने खाली ग्रुप रखा है इसकी प्रॉपर्टी सिलिकॉन जैसी रहेगी, इसको हम बोलेंगे इका सिलिकॉन। इका यानी क्या? तो इका यानी नॉट डिस्कवर्ड होता है। अब वहां पर जो इका बोरॉन, इका एल्यूमिनियम, इका सिलिकॉन है, तो इका बोरॉन की जगह पे क्या आ गया? तो इका बोरॉन की जगह पे कालांतर में आ गया स्कैंडियम, इका एल्यूमिनियम की जगह पे आ गया गैलियम और इका सिलिकॉन की जगह पे आ गया जर्मेनियम। तो बच्चों जब यह मेंडेलीव ने पीरियोडिक टेबल बनाया था उस टाइम तक नोबेल गैसेस की डिस्कवरी नहीं हुई थी।
कालांतर में नोबेल गैसेस की डिस्कवरी हुई, तो उस नोबेल गैसेस को अपने पीरियोडिक टेबल में कैसे फिट करना है यह उन्होंने सोचा और उन्होंने एक नया ग्रुप बना लिया, वो था जीरो ग्रुप। और ये जीरो ग्रुप बनाने से क्या हो गया, नोबेल गैसेस को अपनी एक अलग जगह मिली और उनका जो पीरियोडिक टेबल था वो भी डिस्टर्ब नहीं हुआ। तो ये इनके मेरिट्स हैं। अब चलते हैं इनके लिमिटेशंस की ओर कि लिमिटेशंस क्या थे। तो पहला लिमिटेशन था बच्चों कोबाल्ट और निकल का। अब ये बच्चों कोबाल्ट और निकल है, इनके अगर आप एटॉमिक मास देखोगे तो दोनों के एटॉमिक मास सेम है। तो पहले किसको लिखा जाए, पहले कोबाल्ट को लिखा जाए या पहले निकल को लिखा जाए? इसमें उनको खुद को डायलेमा था। तो वो कभी कोबाल्ट को पहले लिखते थे, कभी निकेल को पहले लिखते थे, और उसका उन्होंने किसी तरह से जस्टिफिकेशन नहीं दिया कि भैया आप कोबाल्ट को पहले लिखोगे या निकेल को पहले लिखोगे। अब चलते हैं बच्चों दूसरे पॉइंट की ओर, और दूसरा पॉइंट है रिलेटेड आइसोटोप का। तो बच्चों जब ये मेंडेलीव ने पीरियोडिक टेबल बनाया था उस टाइम तक आइसोटोप्स की डिस्कवरी नहीं हुई थी, लेकिन बाद में आइसोटोप्स की डिस्कवरी हुई। तो इन आइसोटोप को किस तरह से लिखे, कहां पर लिखे, ये भी उनके पीरियोडिक टेबल ने किसी तरह से कोई एक्सप्लेन नहीं किया था। तीसरा पॉइंट क्या था बच्चों कि फ्यूचर में क्या-क्या एटम्स डिस्कवर हो सकते हैं, उनकी कोई जानकारी उनका पीरियोडिक टेबल नहीं दे पा रहा। अब चलते हैं चौथे पॉइंट की तरफ। तो चौथा पॉइंट है हाइड्रोजन से रिलेटेड कि हाइड्रोजन रखे के कहां पर, हाइड्रोजन हम पहले ग्रुप में रखें या सातवें ग्रुप में रखें, क्योंकि जो हाइड्रोजन है, हाइड्रोजन की प्रॉपर्टीज रिसेंबल करती है पहले ग्रुप से भी और सातवें ग्रुप से भी, तो उसे रखना कहां पर है, इसमें एम्बिग्यूटी थी। कभी वो पहले ग्रुप में रख देते थे, कभी सातवें ग्रुप में रख देते थे, और उनका कोई जस्टिफिकेशन उनके पास था नहीं कि इसको पहले ग्रुप में रखना है या सातवें ग्रुप में रखना है। तो ये तो हो गए बच्चों limitations of Mendeleev periodic table. अब चलते हैं हमारे नेक्स्ट कॉन्सेप्ट की ओर। तो नेक्स्ट कॉन्सेप्ट किसका है? तो नेक्स्ट कॉन्सेप्ट है बच्चों मॉडर्न पीरियोडिक टेबल। बच्चों आपकी स्क्रीन के ऊपर ये एपरेटस दिख रहा है, ये एपरेटस है एक्सरे ट्यूब। ये बनाई थी मोजले ने और इसी के ऊपर वो बहुत सारे एक्सपेरिमेंट करते थे। उन्होंने बहुत सारे एलिमेंट्स लिए, इस एक्सरे ट्यूब के अंदर रखे और इसके ऊपर से उन्होंने कुछ कंक्लूजन निकाले। वो कंक्लूजन क्या है वो हमें देखना है। तो सबसे पहले उन्होंने कंक्लूजन ये निकाला कि जो एटॉमिक नंबर होता है वो एक फंडामेंटल प्रॉपर्टी है किसी भी एलिमेंट की।
और ये एटॉमिक नंबर हर एलिमेंट का अलग अलग होता है। और उन्होंने जो पीरियोडिक टेबल भी बनाया, वो भी कैसा था? वो भी इस एटॉमिक नंबर के ऊपर डिपेंड कर रहा था। इससे पहले के जो भी पीरियोडिक टेबल बने थे, वो किसके ऊपर डिपेंड कर रहे थे? वो डिपेंड करते हैं एटॉमिक मास के ऊपर। और ये पहला अपने आप में ऐसा पीरियोडिक टेबल था जो कि एटॉमिक नंबर के ऊपर डिपेंड कर रहा था, जिसके कारण ये बहुत ज़्यादा प्रचलित हुआ और बहुत लोग इसको मानते हैं। और इसी टेबल को हम और एक नाम बोलते हैं तो उसको क्या नाम है? तो उसको नाम है बच्चों long form of periodic table. समझ में आ गया? तो चलता है बच्चों नेक्स्ट स्लाइड की ओर, और नेक्स्ट स्लाइड है हमारा पीरियोडिक टेबल। ये पीरियोडिक टेबल बच्चों इस तरह से दिखता है, तो इसको वन बाय वन हम समझते हैं। आप देखोगे बच्चों इस पीरियोडिक टेबल को हमने टोटल 18 ग्रुप्स में डिवाइड किया है और सात पीरियड में डिवाइड करके रखा है। इसमें आते हैं चार block, S block, P block, D block और एफ़ ब्लॉक आता है। अब यहाँ पर देखोगे बच्चों एस ब्लॉक में कौन से एलिमेंट आते हैं? तो एस ब्लॉक में आते हैं अल्कली मेटल और alkaline earth metal. D block में आते हैं बच्चों ट्रांजिशन मेटल। पी ब्लॉक में क्या क्या आते हैं? पी ब्लॉक में आते हैं पोस्ट ट्रांजिशन मेटल, मेटलॉइड्स और नॉन मेटल्स आते हैं। और एफ़ ब्लॉक जो है, तो एफ़ ब्लॉक सबसे नीचे में आपको दिख रहा है। एफ़ ब्लॉक में आते हैं इनर ट्रांजिशन एलिमेंट्स। तो आप इनको क्लास इलेवन में बहुत ही ज़्यादा डिटेल में पढ़ने वाले हो। तो आइए चलो देखते हैं बच्चों एक एक प्रॉपर्टीज़ को। सबसे पहले देखते हैं अल्कली मेटल। तो ये जो बच्चों हैं, ये पहला ग्रुप है। इन पहले ग्रुप को हम कहते हैं अल्कली मेटल। ये अल्कली मेटल होते हैं बच्चों, ये बहुत ज़्यादा रिएक्टिव होते हैं। अगर आप सोडियम को किसी पानी में डालोगे तो बहुत जम के एक्सप्लोजन हो जाएगा। Hydrogen, lithium, sodium, potassium, rubidium, caesium और फ्रेंशियम, ये सब एलिमेंट्स इसके अंदर आते हैं। इनकी वैलेंसी होती है वन, जो आगे चल के पढ़ने वाले हैं। उसके बाद आते हैं बच्चों अल्कली अर्थ मेटल, या इसको हम कहते हैं अल्कलाइन अर्थ मेटल। तो अल्कलाइन अर्थ मेटल में कौन कौन से एलिमेंट्स आते हैं? वो आते हैं beryllium, magnesium, calcium, strontium, barium और रेडियम। जैसा कि हमने कहा बच्चों, अल्कली मेटल और अल्कलाइन अर्थ मेटल ये आते हैं एस ब्लॉक के अंदर। ये ब्लॉक्स वॉक्स क्या है ये हम आगे चल के पढ़ेंगे ही। तो आगे चलते हैं, अब नेक्स्ट प्रॉपर्टी देखते हैं। तो ये है बच्चों डी ब्लॉक। यहाँ पर आते हैं आपके मेटल्स, इनको हम कहते हैं ट्रांजिशन मेटल। इनमें से मर्क्यूरी को देखा जाए तो मर्क्यूरी होती है आपकी लिक्विड स्टेट में, और बाकी के जो मेटल्स हैं वो आपके रहते हैं सॉलिड स्टेट में।
नेक्स्ट चलते हैं पी ब्लॉक की ओर। अब ये जो पी ब्लॉक है, इसमें ये जो एलिमेंट्स आपको दिख रहे हैं, aluminium, gallium, indium, stannum, thallium, plumbum और बिस्मथ, इनको कहा जाता है बच्चों पोस्ट ट्रांजिशन एलिमेंट्स या पोस्ट ट्रांजिशन मेटल्स। नेक्स्ट चलते हैं बच्चों, अब यहाँ पर आपको दिख रहे हैं बच्चों बोरॉन, सिलिकॉन, जर्मेनियम जैसे एलिमेंट्स, इनको कहा जाता है मेटलॉइड्स। इनसे सेमीकंडक्टर्स बनते हैं। आपके मोबाइल, टीवी, इलेक्ट्रॉनिक्स इक्विपमेंट में सिलिकॉन और जर्मेनियम से बने हुए सेमीकंडक्टर्स का यूज होता है। इनकी जो प्रॉपर्टीज होती है ये मेटल और नॉन मेटल के बीच में होती है। इस तरह से ये जिगजैग पोजीशन में आपको पीरियोडिक टेबल के अंदर दिख जाते हैं। नेक्स्ट चलते हैं बच्चों नॉन मेटल्स की ओर। यहाँ पर दिखेगा आपको carbon, nitrogen, oxygen, fluorine, potassium, sulphur, chlorine, ये सब क्या है? ये सब नॉन मेटल्स कैटेगरी में आते हैं और ये हाईली रिएक्टिव भी होते हैं। इसमें अगर फ्लोरीन देखा जाए तो फ्लोरीन की इलेक्ट्रोनेगेटिविटी बहुत ज्यादा होती है, यानी इलेक्ट्रॉन अट्रैक्ट करने की क्षमता फ्लोरीन की सबसे ज्यादा होती है। इन सब चीजों को क्लास 11 में आप बहुत अच्छे से बहुत डीपली पढ़ने वाले हो। और लास्ट बच गया है बच्चों, लास्ट है आपका नोबल गैसेस। नोबल गैसेस में कौन आता है? हीना, नीना और करीना से एक्सरे रंगीन, यानी helium, neon, argon, krypton, xenon, radon. ये सब क्या है? ये सब नोबल गैस है, बिल्कुल रॉयल है, ना तो किसी से लेना है ना ही किसी से देना है। एक अगर जेनॉन छोड़े आप, है ना, तो जेनॉन कुछ कुछ एलिमेंट्स के साथ रिएक्ट करता है, लेकिन ये बाकी के जो एलिमेंट्स हैं ये किसी के साथ रिएक्ट नहीं करता। हमको भैया किसी से लेना देना नहीं है, हमारा ऑक्टेट कंप्लीट हो गया है, हम बस तो आराम से बैठे हुए हैं, इनका ये है। तो आगे चलते हैं बच्चों, आगे चल के हमको देखना है ब्लॉक्स के बारे में। तो बच्चों ये जो है ये क्या दर्शा रहा है, तो ये अल्कली मेटल और अल्कलाइन अर्थ मेटल को मिला के बन रहा है आपका एस ब्लॉक। एस ब्लॉक में आते हैं आपके ग्रुप वन और ग्रुप टू के एलिमेंट्स। आप चलते हैं बच्चों पी ब्लॉक में। ग्रुप 13 से ग्रुप 18 तक के जो भी एलिमेंट्स आते हैं वो आते हैं आपके पी ब्लॉक में। तो पी ब्लॉक में कौन कौन से एलिमेंट्स आ रहे हैं बच्चों? तो पी ब्लॉक में आ रहे हैं नॉन मेटल्स, पी ब्लॉक में आ रहे हैं मेटलॉइड्स और पी ब्लॉक में आ रहे हैं आपके पोस्ट ट्रांजिशन मेटल्स, राइट। आप चलते हैं बच्चों डी ब्लॉक की ओर। तो ये है आपका डी ब्लॉक, जिनको हम कहा जाता है ट्रांजिशन मेटल्स। ये कैसा है? तो ये है डी ब्लॉक। अब ये जो है बच्चों ये है लास्ट आपका ए ब्लॉक। तो ए ब्लॉक में कौन से मेटल्स आते हैं? तो ए ब्लॉक में लैंथेनॉइड्स और एक्टिनॉइड सीरीज आती है।
ठीक है, इसको अपने को बहुत कुछ नहीं पढ़ना है, ना इलेवेंथ में भी ज्यादा पढ़ना है, ना ही ट्वेल्थ में ज्यादा पढ़ना है। इनकी थोड़ी बहुत प्रॉपर्टीज अपने को पढ़नी है। ज्यादातर क्या पढ़ना है, तो ज्यादातर पढ़ना है अपने को एस ब्लॉक, पी ब्लॉक और डी ब्लॉक को ही पढ़ना है। अब देख लेते हैं बच्चों, पूरे जो पीरियोडिक टेबल है उसको किस तरह से हमने ब्लॉक में डिवाइड किया हुआ है। तो बच्चों ये कौन सा ब्लॉक है, तो ये है एस ब्लॉक, ये वाला है आपका पी ब्लॉक, ये वाला है आपका डी ब्लॉक और नीचे है सबसे आपका लास्ट में एफ ब्लॉक। अच्छा बच्चों, आपको इस पीरियोडिक टेबल के अंदर स्टार और डबल स्टार दिख रहे हैं। ये स्टार और डबल स्टार की जगह पर आते हैं आपके एफ ब्लॉक एलिमेंट्स, जिनको हम कहते हैं लैंथेनॉइड्स और एक्टिनॉइड्स। तो आगे चलते हैं नेक्स्ट कॉन्सेप्ट की ओर। तो बच्चों सबसे पहले हमें देखना है कि वैलेंसी क्या होती है और वैलेंसी को किस तरह से डिटरमाइन करता है। तो बच्चों आपको आपकी स्क्रीन के ऊपर क्या दिख रहा है, तो आपको आपकी स्क्रीन पे हीलियम, नियॉन, आर्गन और क्रिप्टॉन के एटॉमिक स्ट्रक्चर दिख रहा है। ये इस तरह से इनका एटॉमिक स्ट्रक्चर होता है। आप क्या देखोगे बच्चों, हीलियम के आउटर मोस्ट शेल में ये जो आउटर मोस्ट ऑर्बिट निकाला है सर्कल सर्कल है ना, उसको हम बोलते हैं शेल बोलते हैं। तो हीलियम के आउटर मोस्ट शेल में कितने इलेक्ट्रॉन्स हैं, तो हीलियम के आउटर मोस्ट शेल में है दो इलेक्ट्रॉन्स। नियॉन के आउटर मोस्ट शेल में कितने इलेक्ट्रॉन्स हैं, तो नियॉन के आउटर मोस्ट शेल में है आठ इलेक्ट्रॉन। आर्गन को भी अगर आप देखोगे तो आर्गन के भी आउटर मोस्ट शेल में है आठ इलेक्ट्रॉन और क्रिप्टॉन के आउटर मोस्ट शेल में भी है आठ इलेक्ट्रॉन। अब ये ऑक्टेट रूल क्या कहता है, आठ इलेक्ट्रॉन यानी ऑक्टेट। तो किसी भी एलिमेंट का जब ऑक्टेट कंप्लीट होता है तो उसका किसी और एलिमेंट से लेना देना नहीं रहता है, उसका जो कॉन्फ़िगरेशन होता है बहुत ज्यादा स्टेबल हो जाता है, जिसके कारण बच्चों ये हीलियम, नियॉन, आर्गन और क्रिप्टॉन कैसी पोजीशन पे पहुँच जाते हैं, तो वो पहुँच जाते हैं स्टेबल पोजीशन में, जिसके कारण ये किसी और एलिमेंट से रिएक्ट नहीं करते हैं, एक्सेप्ट जेनॉन छोड़ के। जेनॉन कुछ एक केस में कुछ एलिमेंट से रिएक्ट कर लेता है। अब हर एलिमेंट यही चाहता है कि भैया मेरा भी जो इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन बने वो इन नोबल गैसेस की तरह बने, यानी हमारे भी आउटर मोस्ट शेल में आठ इलेक्ट्रॉन रहे ताकि हमको भी एक स्टेबल कॉन्फ़िगरेशन मिले। ठीक, अब यहाँ पर बच्चों आपको दिख रहा है सोडियम। अब सोडियम का एटॉमिक नंबर है 11। अब यहाँ पर आप देखोगे तो यहाँ पर जो आउटर मोस्ट शेल है सोडियम का, उसमें आपको दिखेगा एक इलेक्ट्रॉन।
अब इसको अगर अपना ऑक्टेट कंप्लीट करना है तो वो क्या करेगा, वो एक इलेक्ट्रॉन को बाहर भेज देगा, किसी और को डोनेट कर देगा। अब वो उसने एक इलेक्ट्रॉन को कहीं बाहर डोनेट कर दिया तो उसके पास इनर मोस्ट शेल में कितने इलेक्ट्रॉन्स रहेंगे, तो आठ इलेक्ट्रॉन रहेंगे। ये दिख रहा है आपको रेड रेड आठ, आठ इलेक्ट्रॉन रह गया। अगर इसने एक इलेक्ट्रॉन लूज कर दिया तो इसके आउटर मोस्ट शेल में रहते हैं आठ इलेक्ट्रॉन, यानी ये भी कहां पर पहुंचेगा, तो ये भी एक स्टेबल कॉन्फ़िगरेशन में पहुंच जाएगा। अब या तो ये सात इलेक्ट्रॉन को गेन करके अपना ऑक्टेट कंप्लीट कर सकता है, या ये एक इलेक्ट्रॉन को लूज करके अपना ऑक्टेट कंप्लीट कर सकता है। बेटर कौन सा होगा, तो बेटर ये होगा कि भैया एक है तो दे दो, सात लेते हुए कौन बैठेगा। तो इसके कारण ये क्या करेगा, ये एक इलेक्ट्रॉन को लूज कर देगा। तो यही होती है बच्चों वैलेंसी की शुरुआत। जितने आप इलेक्ट्रॉन गेन या लूज कर सकते हो वही होती है उस एटम की वैलेंसी। तो यहां पर ये सोडियम क्या करेगा, तो ये सोडियम एक इलेक्ट्रॉन को लूज कर देगा, जिसके कारण हम कहेंगे इसकी वैलेंसी कितनी आएगी, तो इसकी वैलेंसी आएगी एक। अब नेक्स्ट चलते हैं, देखते हैं मैग्नीशियम को। बच्चों मैग्नीशियम का एटॉमिक नंबर कितना है, तो मैग्नीशियम का एटॉमिक नंबर है बारह। अब यहां पर बच्चों देखो मैग्नीशियम के आउटर मोस्ट शेल में कितने इलेक्ट्रॉन्स दिख रहे हैं आपको, तो मैग्नीशियम के आउटर मोस्ट शेल में दिख रहे हैं हमें दो इलेक्ट्रॉन। अब इसको ऑक्टेट पूरा करने के लिए या तो छह इलेक्ट्रॉन्स लेने पड़ेंगे या दो इलेक्ट्रॉन्स देने पड़ेंगे। बेटर कौन सा ऑप्शन है, दो इलेक्ट्रॉन्स दे दो, कौन छह छह इलेक्ट्रॉन्स को झंझट पालेगा। तो ये क्या करेगा, ये अपना दो इलेक्ट्रॉन्स दे देगा किसी और एटम को, जिसके कारण इसका ऑक्टेट कंप्लीट हो जाएगा और ये भी एक स्टेबल कॉन्फ़िगरेशन की तरफ पहुंच जाएगा, जिसके कारण मैग्नीशियम जो होता है, तो मैग्नीशियम की वैलेंसी कितनी हो जाती है, तो मैग्नीशियम की वैलेंसी हो जाती है दो। आपको समझ में आया बच्चों ये वैलेंसी किस तरह से निकालते हैं। तो चलते हैं बच्चों नेक्स्ट कॉन्सेप्ट की ओर, और नेक्स्ट कॉन्सेप्ट क्या है, तो नेक्स्ट कॉन्सेप्ट है बच्चों ग्रुप्स एंड इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन। तो बच्चों इससे पहले आपने देखी थी वैलेंसी, अब आपके पास है टोटल अठारह ग्रुप्स। अगर इस अठारह ग्रुप में से आप ग्रुप में अगर ऊपर से नीचे जाओगे तो आपको ऐसा पता चलेगा बच्चों कि हर एक की जो वैलेंसी होती है वो वैलेंसी सेम रहती है जैसे जैसे आप ऊपर से नीचे जाओगे। जैसे helium, neon, argon, krypton, xenon, radon, इन सबकी वैलेंसी एक रहेगी। हाइड्रोजन, लिथियम की जो वैलेंसी रहेगी वो भी एक ही रहेगी। Helium, neon, argon, krypton, xenon, radon, इनका ऑक्टेट कंप्लीट हो चुका है, ये अपने स्टेबल कॉन्फ़िगरेशन में पहुंच चुके हैं। ठीक है, हमने पहला पॉइंट बोला जैसे जैसे आप ग्रुप में नीचे जाते जाओगे क्या होने वाला है, सबकी वैलेंसी तो सेम रहने वाली है।
अगर आप पीरियोडिक टेबल को अगर ध्यान से देखते हो, ये आपके सामने पीरियोडिक टेबल दिखेगा। तो जैसे जैसे आप लेफ्ट से राइट ग्रुप की तरफ जाओगे, आपको एक चीज दिखेगी कि वैलेंसी जो है वो एक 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 से बढ़ती रही है। तो सोडियम की वैलेंसी है वन, मैग्नीशियम की वैलेंसी है दो, एल्यूमिनियम की वैलेंसी है तीन, सिलिकॉन की वैलेंसी है चार। इस तरह से एक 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 से वैलेंसी क्या होती है, तो वैलेंसी आपकी बढ़ती है। उसी तरह से जब आप उसी ग्रुप में ऊपर से नीचे जाओगे तो जो आउटर मोस्ट शेल है वो एक एक शेल बढ़ते रहेगा। जैसे हीलियम की अगर आप देखोगे तो हीलियम में है आपके पास एक शेल, नियॉन में है दो शेल, आर्गन में है तीन शेल, क्रिप्टॉन में है चार शेल, जेनॉन में आएंगे पांच शेल, रेडॉन में आएंगे छह शेल। इस तरह से शेल धीरे धीरे एक एक करके बढ़ते जाते हैं। कहां पर? जब आप ग्रुप में ऊपर से नीचे जाओगे तब। अब चलते हैं नेक्स्ट प्रॉपर्टी की ओर, और वो क्या है, तो वो है पीरियड एंड इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन। तो बच्चों हमें पता है हमारा जो पीरियोडिक टेबल है वो डिवाइड किया है टोटल सात पीरियड्स में। अब इन पीरियड में अगर आप लेफ्ट से राइट जाते हो तो जो आपका इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन है वो आपका एक एक से बढ़ने वाला है, और जो आपकी वैलेंसी है वो भी एक एक से बढ़ने वाली है। ठीक है, जो शेल रहेगा वो नंबर ऑफ शेल नहीं चेंज होंगे पीरियड के अंदर। यानी देखिए यहां पर आपको दिखेगा हाइड्रोजन और हीलियम। तो हाइड्रोजन और हीलियम क्या शेल कैसा है? पहला शेल है। इनका पीरियड भी कैसा है? पहला पीरियड है। अगर आप देखोगे lithium, beryllium, boron, carbon, nitrogen, phosphorus और नियॉन, ये कहां पर है? तो ये दूसरे शेल में है। सोडियम, मैग्नीशियम, एल्यूमिनियम ये कहां पर है? तो ये तीसरे शेल में है। पोटेशियम, कैल्शियम, स्ट्रॉन्शियम ये कहां पर है? चौथे शेल में, यानी चौथे पीरियड में है। जैसे जैसे आप नीचे जाते जाओगे आपका पीरियड भी बढ़ने वाला है, और जैसे जैसे आप लेफ्ट से राइट जाओगे क्या होने वाला है? आपका इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन एक एक से बढ़ने वाला है। और एक चीज बच्चों याद रखो, जैसे जैसे आप ऊपर से नीचे जाते जाओगे आपका एटॉमिक साइज बढ़ने वाला है। क्यों? क्योंकि एक एक शेल ऐड हो रहा है उसके अंदर। पहला शेल, दूसरा शेल, तीसरा शेल, चौथा शेल, पांचवा शेल, ऐसे शेल्स उसके अंदर ऐड होने वाले हैं। तो चलो चलते हैं नेक्स्ट कॉन्सेप्ट की ओर। तो नेक्स्ट कॉन्सेप्ट में हमें देखना है बच्चों किस तरह से शेल के अकॉर्डिंग और पीरियड के अकॉर्डिंग आपका इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन बदलता है।
जैसे यहाँ पर आप देखोगे बच्चों, हाइड्रोजन का एटॉमिक नंबर कितना है? वन है। यानी उसके पास टोटल नंबर ऑफ़ इलेक्ट्रॉन्स कितने हैं? तो टोटल नंबर ऑफ़ इलेक्ट्रॉन्स है वन। हीलियम की अगर बात करोगे आप तो हीलियम के पास टोटल नंबर ऑफ़ इलेक्ट्रॉन्स कितने हैं? दो। यानी उसके एटॉमिक नंबर कितना है? तो उसका एटॉमिक नंबर है दो। लिथियम का एटॉमिक नंबर है तीन। यानी इसका इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन क्या आ गया? टू कॉमा वन। जो पहला शेल होता है, उसके अंदर जो मैक्सिमम दो इलेक्ट्रॉन्स आ सकते हैं। जो दूसरा शेल होता है, उसके अंदर मैक्सिमम आठ इलेक्ट्रॉन आ सकते हैं। तीसरा जो शेल होता है, उसके अंदर मैक्सिमम अठारह इलेक्ट्रॉन आ सकते हैं। ये आगे चल के हम पढ़ेंगे। दो, आठ आठ, अठारह अठारह, बत्तीस, इस तरह से जैसे जैसे हम ग्रुप के नीचे जाते हैं, वैसे वैसे नंबर ऑफ़ इलेक्ट्रॉन इस तरह से ऐड होते हैं। ये आगे चल के हम थोड़ा सा डिटेल में पढ़ेंगे। चिंता मत करो, मैं हूँ, मैं सब बता दूँगा। तो यहाँ पर अगर आप सोडियम की बात करो तो सोडियम का इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन क्या है? Two comma eight comma one. क्यों? क्योंकि उसके पास है टोटल नंबर ऑफ़ इलेक्ट्रॉन्स 11 और उसका एटॉमिक नंबर भी है 11। पहले शेल में मैक्सिमम इलेक्ट्रॉन्स आ गए दो, दूसरे शेल में मैक्सिमम इलेक्ट्रॉन आ सकते हैं आठ, और लास्ट का बचा एक इलेक्ट्रॉन वो कहाँ पर जाएगा? तो वो जाएगा आपके लास्ट और थर्ड शेल में। उसी तरह से अगर हम मैग्नीशियम की बात करें तो मैग्नीशियम के इनर मोस्ट शेल में आएँगे दो इलेक्ट्रॉन, उसके ऊपर के शेल में आते हैं आठ इलेक्ट्रॉन और उसके ऊपर के शेल में आते हैं दो इलेक्ट्रॉन। तो इस तरह से जैसे जैसे हम पीरियड्स में आगे बढ़ रहे हैं, हमको क्या पता चल रहा है कि जो इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन है वो एक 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 से बढ़ रहा है और जो वैलेंसी है वो भी एक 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 से बढ़ती जाएगी। आई बात समझ में? तो चलो आगे चलते हैं। तो बच्चों अभी हमें क्या देखना है? तो हमें देखना है अभी शेल्स और इलेक्ट्रॉन कैपेसिटी उनकी किस तरह से होती है। तो फ़र्स्ट शेल को हम बोलते हैं के, सेकंड शेल को बोलते हैं एल, थर्ड शेल को बोलते हैं एम और फोर्थ शेल को बोलते हैं हम एन। अब यहाँ पर हमने उनको नाम दिया है एन को वन टू थ्री फोर इस तरह से दिया है। अब एक फॉर्मूला है बच्चों टू एन स्क्वायर। अब अगर हम टू एन स्क्वायर के फॉर्मूले में एन की वैल्यू वन डाल देते हैं तो आंसर क्या आता है? तो आंसर आता है दो। यानी पहले शेल की कैपेसिटी कितनी है? दो इलेक्ट्रॉन। अगर दूसरे शेल की बात करें तो यहाँ पर दूसरे शेल में अगर n की वैल्यू हम दो पकड़ लेते हैं और वो वैल्यू टू एन स्क्वायर में डाल देते हैं तो इलेक्ट्रॉन में कैपेसिटी कितनी आएगी? तो इलेक्ट्रॉन कैपेसिटी आएगी आठ। तो तीसरे शेल में इलेक्ट्रॉन कैपेसिटी कितनी आती है? अठारह।
चौथे शेल की बात अगर हम करते हैं तो चौथे शेल में अगर n की वैल्यू डाल देते हैं फोर तो इलेक्ट्रॉन कैपेसिटी कितनी आती है? बत्तीस आती है। इस तरह से इलेक्ट्रॉन कैपेसिटी हर शेल के हिसाब से बढ़ती जाती है। तो बच्चों, कैसा लगा आपको आज का ये वीडियो? अगर पसंद आया हो तो अपने दोस्तों के साथ लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर कीजिए। तो मैं लेता हूं आपसे इजाजत, अगले वीडियो में देखेंगे lecture number two, periodic classification of element.